आज हम सावन के विशे में बात करेंगे सावन का महिना विशे शुरूप से शिव जी की पुजा अर्चिना के लिए माना जाता है चार जुलाई से शिव जी की अराधना का महापर्व शुरू हो रहा है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सावन का महिना शीव जी को समर्पित होता है सावन माह में शीव जी की अराधना विशेश रूप से की जाते है इस वर्ष सावन 58 दिनों का होगा यानि शीव जी की पुजापाट और भक्ति के लिए सावन का महिना दो माह का होगा चार जुलाई से सावन का पवित्रमा शुरू होकर 31 अगस्तक चलेगा इस दोरान 18 जुलाई से 16 अगस्तक अधिक मास रहेगा इसी कारण से इस वर्ष सावन का महिना दो महिने का होगा धार्मिक मानितों के अनुसार देवशनी एकादशी से लेकर देवउटनी एकादशी तक भगवान विष्णू योग निद्रा में होते हैं ऐसे में स्रिस्टी का संचालन भगवान शिव जी के हाथों में रहता है अधिक मास के चलते इस बर्ष तुर मास चार की बजाए पांच महिनों का होगा सावन का महिना भगवान शिव को बहुत ही पसंद है हिंदू पंचांग के अनुसार सावन का महिना पांच्वा महिना होता है वेदिक पंचांग की गणना सौर मास और चंदर मास के आधहर पर किजाती है जिसमें चंदर मास 354 दिनों का होता है वहीं सौर मास 365 दिन का दोनों में 11 दिन का अंतर आता है और तीसरे साल ये अंतर 33 दिन का हो जाता है जिसे अधिक मास कहा जाता है, ऐसे में इस बार सावन दो महने का होने वाला है यानि हर सावन में चार या पांस समवार ही पढ़ते थे और शुवभक्त भगवान भूले की पुझा आर्षना करते थे लेकिन इस बार सावन में आठ सोमवार पड़ेंगे इसलिए इस बार दो महने का शिव भक्ती के बयार बहती रहेगी इस दोरान शिव जी का अभिशेक, रुद्राभीशेक, जलाभीशेक, गंगा जल से अभिशेक किया जाएगा साथ ही भक्त गंगा से कामण भर कर भी लाएंगे और शिर जी को गंगा जर अर्पित करेंगे सावन मास का पहला सुमवार 10 जुलाई, सावन का दूसरा सुमवार 17 जुलाई और तीसरा सुमवार 24 जुलाई को पढ़ने वाला है इसके साथ ही सावन का चौथा सुमवार 31 जुलाई, पांच्वा सुमवार 7 अगस्त, छट्वा सुमवार 14 अगस्त, और शाथ्वा सुमवार 21 अगस्त और आठ्वा सुमवार 28 अगस्त को होगा सावन का महिना शिवजी को बेहत प्री है जो व्यक्ति इस पूरे सावन में भक्ती भाव से शिवजी की अराधना करता है उसके सभी मनुकामनाई पूर्ण होती है इसके अलावा यदे कोई जातक सावन के सुमवार का वृत करता है तो उसके विवाहिक जीवन में खुश हाली बनी रहती है इसलिए सावन वाह के सुमवार का विशेश महत तो माना जाता है सावन सोमार व्रत में पूजा के बाद ही भोजन ग्रहन किया जाता है इस दिन साथ एक भोजन ही करें ये निर्जला व्रत नहीं होता इसलिए सेंधा नमक से बनी चीजे आप खा सकते हैं व्रत के चलते दिन में एक बार ही नमक युक्त खाना ग्रहन करना चाहिए अगर आप सिर्फ अलाहारक पर व्रत करते हैं तो मौसमी फोलों का सेवन करें इन फोलों में सेव, अनार, केला, नाशपती या फिर इसका जूस भी आप पी सकते हैं इस महने की सबसे पहचानी जाने वाली विशेषता है कावर यात्रा इस अनुस्ठान में भागवान शिव के भक्त छोटे बरतनों जिन्हें कावर कहा जाता है उसमें गंगा जैसी पवित्र नदियों से जल ले जाते हैं और यह जल शिव जी के मंदिर में जाकर शिव जी क करते हैं इसके लिए भक्त केसरिया रंके कपड़े पहन कर भागवान शिव से जुड़े पवित्र इस्थानों की पैदल तित्य यात्रा कर निकलते हैं जो उनकी भक्ती और समर्पन का प्रतीक होता है इन तित्य यात्रों में अक्सर लंबी दूरी तक पैदल चलना भाजन सावन के महिने में भगवान शिव पर धतूरा, बेलपत्र, चावल, चंदन, शहद आदे जरूर चढ़ाना चाहिए सावन के महिने में की गई पूजा से भगवान शिव जल्द पसंद होते हैं इसके अलावा सावन के सुमवार का व्रत करने से कुंडली में चंद्रमा की इ शेश महत्व है, इस दिन प्रात्यकल इसनान ध्यान से निवरित हो शिव जी का इसमरण करते हुए भग्त वरत इम उपवास का पालन करते हुए भाजन व पूजन करते हैं, निर्ते कर्मे से निवरित होने के बाद अपने शिव जी की मूर्ती, चित्र या शिवल्यों को कराएं यदि चित्र है तो उसे अच्छे से साफ करें पूजन में शिव जी के सामने धूप दीप अवश्य जलाना चाहिए जलाए गए दीपक को स्यम कभी नहीं बुझाना चाहिए उसके पश्यात शिव जी के मस्तर पर सफेज चंदन और चावर लगाएं फिर उन्हें हार फूल चढ़ाएं पूजन में अनामिका उंगली छोटी उंगली के पास वाली यानि रिंग फिंगर से आप गंध चंदन हीना अबीर गुलाल मोगरा आधी लगाएं पूजा करने के बाद प्रशाद या नवैध्य अर्थाद भोग चढ़ाएं ध्यान रखें कि नमक और तेल का प्रियोग बिल्कुल भी ना करें अंत में उनकी आर्तिकर की नवैधे चढ़ा कर पूजा का समापन करें घर में या मंदिर में जब कोई भी विशेश पूजा करें तो अपने इस्टिदेव के साथ ही स्वास्ति कलश नवग्रव देवता पंच लोगपाल शोड और कि दो महने का है कहा जा रहा है कि ऐसा दूलब संयोग करिब 19 साल बाद बना है और शिव भक्त बड़े ही बेसब्री से इस पल का इंतजार करते हैं कहते हैं शिव भूले हैं प्रेम और शद्धा से उन्हें जो भी अरपित करिया जाए वे सहर्ष स्विकार कर लेते हैं बशर्थे वो खंडित नहीं होना चाहिए इस पवित्र महिने में भग्वान शिव की भक्ति करने से सादकों को बल बुद्धी एम विद्या का आशिरवात प्राप्त होता है वेद एम शास्त्रों में शावन मास के महत्तों को विस्तार से बताया गया है मानता है कि माता पा में ही प्रिथी परवास करते हैं और अलग अलग रूपों से भगवान शीव की अराधना करते हैं श्यामण मास में भगवान शीव की पूजा अर्चना करने से सभी दूखों का नाश होता है और साधक की सभी मनो कामनाय पूर्ण हो जाती हैं मान्याता यह भी है कि श्रावण मास में 12 जूति लिंग में से किसी भी एक जूति लिंग के दर्शन करने से साधक को अश्यो मेग यगे के समानफल के प्राप्ति होती है आशा करते हैं आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी हमें देजे इजाजत अगली कड़ी में और भी रुचक जानकारीों के साथ होगी मुलाकात नमस्कार झालiri स्कारी दोली कर दोली के साथ होगी मुलाका अवलापको कि भी खुचक जानकारी आपको खुचक जानर का समेकogen अेयास झाल झाल झाल